परच अविस्तार से जम्मु कश्मीर में गादर बलके सोन मर्ग और उसके आसपास के इलाकों में वो दुवार को इस सीजन की पहली बर्फबारी हुई इसके बाद राज्य को लद्दाक से जोडने वाला 434 किलो मेटर लंबा श्री नगर लेह नैशनल हाईवे बंद कर दिया गया है हलाकि श्री नगर जम्मु नैशनल हाईवे बारिश के बावजूद अभी खुला था वेदर डिपार्टमेंट के मुताविक राज्य के कुछ हिस्सों में अगले 24 घंटों में और बर्फबारी हो सकती है ट्रैफिक डिपार्टमेंट के एक अफसर ने बताया कि बर्फबारी की वज़़से सडक पर फिसलन हो गई है और मौसम में सुधार हुआ तो ट्रैफिक शुरू कर दिया जाएगा सडके ठीक होने के बाद नैशनल हाइवे पर द्रास से कश्मीर और श्रीनगर से लेह तक ट्रैफिक कर शुरू करने की जाज़त दी जाएगी